नमस्कार दोस्तों, kanoon ka darwaza चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस एपिसोड में मैं आप सभी को जानकारी दे रहा हूं कि समाज में इस तरह के भी ढेर सारे पीड़ित लोग हैं जिनके पूर्वजों द्वारा बजरिए रजिस्टर्ड केवाला से ज़मीन खरीद किया गया, लेकिन आलस्य से या कहिए लापरवाही से उन्होंने अपने भूमि का नामांतरण अपने नाम से नहीं कराया और कुछ दिन गुजरने के बाद वह गुजर जाते हैं। इस तरह के जो भूस्वामी थे जिनका नामांतरण Sale Deed के आधार पर नहीं हो सका, अब उनके पुत्र या उनके पौत्र को यह बात काफ़ी महंगा पड़ रहा है। आज के डेट में पुराना केवाला हो जाने के कारण, अधिक समय बीत जाने के कारण जो तहसीलदार हैं आपके या अंचलाधिकारी हैं, वह Sale Deed के आधार पर ज़मीन का नामांतरण आपके नाम से करने के लिए तैयार नहीं है। तो इस तरह के जो पीड़ित व्यक्ति हैं उनको दो तरफ से परेशानी हो रही है। एक तो तहसीलदार उन्हें परेशान कर रहे हैं, उनका नामांतरण नहीं कर रहे हैं, और दूसरी तरफ जो पहले के पूर्व के भूस्वामी थे, नामांतरण तो आखिरकार उनके नाम से ही चल रहा है क्योंकि Sale Deed के आधार पर नया नामांतरण नहीं हो सका, तो पूर्व भूस्वामी के नाम पर नामांतरण चल रहा है आज भी, तो उनके जो वैध वारिसान हैं वह या तो जानबूझकर या अनजान में वह आपको भी परेशान कर रहे हैं कि आप इस ज़मीन को खाली करो, क्योंकि उनके पूर्वजों के नाम से जमाबंदी कायम है। और आज यदि आप उन्हें अपना Sale Deed दिखाते हैं तो वह उसकी मान्यता देने के लिए तैयार नहीं है। तो इस तरह की जो समस्या है, इससे निपटने के लिए, नामांतरण कराने के लिए आपको अपने ज़िले के उप समाहर्ता, आप अपने ज़िले के एडिशनल कलेक्टर के कोर्ट में जमाबंदी सुधार का वाद दायर कर सकते हैं। और यदि आपको जमाबंदी सुधार के केस में सफलता नहीं मिलती है तो इसके लिए आप civil कोर्ट में डिक्लेरेशन सूट दायर कर सकते हैं। आज के एपिसोड में बस इतना ही कहना चाहूँगा और हमारे कान, कानूनी वीडियो की जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें और इसके लिए आवश्यक है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद।